नमस्कार, NH1 News में आप सब का स्वागत है आज Department of Horticulture ने जम्मू डिस्ट्रिक्स से जुड़े हुए और्कडिस के लिए दो दिन का प्रोग्राम शुरू किया जम्मू सन्बाग में बागवानी से जुड़े किसानों को आदोनिक तक्नीक के प्रती जागरूग करने के लिए बागवानी विबाग ने कतालिस किसानों के दल को जम्मू सन्बाग के विबिन छेत्रों के लिए हरी जंडी दिखा कर रवाना किया यह जो आज का प्रोग्राम है यह तूर प्रोग्राम है अंडर M.I.D.H. और आत्मा स्कीम के तहत इसमें नियर बूट कोई 41 फार्मर्स जो हैं वो स्कास्ट में विजिट करेंगे वहां पर गेस्ट लेक्चर्स होंगे स्कास्ट के एक्सपोर्ट की तरफ से उसके बाद फार् पर प्राग्रासिव आर्चड्स को देखने जाएंगे आर्चडिस्ट को जो लोग आर्चड से पैसे कमा रहे हैं जैसे किसीने अगर लीची का आर्चड लगाया तो वह उसमें 2-4 लाक रपाय कमा रहा है तो इन लोगों के लिए उन लोगों से इनको मिलाना जरूरी है ता जिनसे जो लोग पैसे कमा रहे हैं आर्चेट सिस्टम से उनसे इनकी मुलाकात करवानी है ताकि ये प्रोग्राम इससे लोगों को ये पता चले कि फूट कल्टिवेशन में पैसा है और लोग इसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं यह किसान सकॉस जमू, अकनूर, क्रिशी विज्यान केंद्र, रियासी, विजेपूर में नहीं तकनी को जान पाएंगे के कोशिश करेंगे, इसलिए हमें ये डिवार्डमेंट हर साल दो दिन का तूर देते हैं, कसानों को, सर जैसे अभी गोवर्मेंट की सुविदा मिल रही है, लोग भी पड़े लिखे हैं, किसानों के लिए बहुत सुविदा आ रही है, पैसा भी आ रहा है, नही नही टेकन की जैते हैं हमारा इतना सीनाया व्रेस आ वैरिया है, उसमें हम कैसे इस्तुविदा मंट कर सकते हैं उसके लिएटों हम जा रहे हैं, तूर ऑजा तूर है हारिकर्मेंट का योज़ा मुदा है हम इनकुप हoquो पूरा करने वहां करें एक सब्सक्याइग सब्सक्राइब कंश शफीक खालिद डिप्टी डारेक्टर बागवानी विबाग ने हरी जंडी दिखाई वहीं मुख्य बागवानी अधिकारी सरबजीत सिंग भी उपस्तित थे ऐसे ही आपको अपडेट करते रहेंगे तब तक देखते रहे हैं एनच्वन न्यूज